लूच्ट जब अंधेरा हो जंगल में शेर खान घूमता है उसके हुरानिक की तहड को वीजनता है ये है जञगो पुख ये ही है जञगो पुख पागीरा और बलू अपने कर्दब दिखाए ये है जञगो पुख ये ही है जञगो पुख हम पहुच गए अब तुम जल्दी ठीक हो जाओ गया कि यह तो बहुत बड़ा है हम सब अंदर जाते हैं और वो पानी लेके आते हैं जिससे तुम ठीक हो जाओगे तुम यही रुको रुको ध्यान से जाना है कहा जाता है कि मंदिर के अंदर कई जाल बिछे हैं पर यह तो भीडियो का मंदिर है ना हां मोगली पर यह सालों पुरानी बात है यह इनसानों ने हमसे छीन लिया और चारों तरफ यह दीवारें बना दी और कसम खाई कि यहां कभी कोई दुबारा भीडिया ना आ पाए चलो तो हमें अंदर जाना चाहिए मैं यहां केला के साथ रहता हूं और इनकी हिफाज़त करता हूं नहीं अकेला के साथ यहां मैं रुकूंगा नहीं पियोना ही अकेला के साथ रहेगा पर दरुका मोगली तुम एक इनसानी बच्चे हो अंदर तुम्हारी जरूरत होगी पता नह तार से तुम यही रहना और अकेला पर नजर रखना कुछ भी गलत होता हो तो जल्दी से आकर मुझे बता देना ठीक है तो समझ गई हम जल्द ही लोटेंगे ना ही लोटो तो अच्छा होगा इस मंदिर को तो नहीं पता होगा ना कि हम यहां आए हैं यह मंदिर पत्थरों का बना है लाली और यह पत्थर बेडियों को पसंद नहीं करते हम यहां रोक्यों गए एक मिनिट आगे खत्रा हो सकता है जरा यह देखो ज्यान से मोखली देखना सिर्फ इन पैरों के निशान पर ही चल कर आना मैं जाता हूँ नहीं पीछे जाओ तुम्हें सिर्फ दो पैरों पर चलना होगा बाप रे यह तो बड़ा खतरनाक जाल बिचाया था हम जाल बिचाने वालों से ज्यादा होश्यार है तुम कहां जा रहे हो तुमने तो कहा था कि तुम यही रूकोगे मैं अकेला के लिए कुछ खाने को लेके आता हूँ मुझे लगता है उन्हें भूख लग रही है तुम यहां से नहीं जा सकते पर बेना जाए खाना कैसे आएगा समझ रही आरा क्या करूँ अच्छा तो तुम चली जाओ ताकि वादे के मुताबिक मैं यहां अकेला के पास रुक जाओं क्या दिमाग लगाया है तुम यहीं रुको मैं बस अभी जाकर कुछ टेस्टी खाने के लिए लाती हूँ यह हुई ना बात अब इंतजाम कर दो ताकि यहां से कोई बच कर जाने न पाए यह रास्ता सही है हाँ ठीक है मोगली मोगली तुम चीता हो जल्दी मुझे यहां से पहार देका लो यहां देखो हुआ चलो हम पहुचने वाले हैं आराम से चलना लाली मैं अभी आया लाली तुम्हारी थोड़ी मदद चाहिए लाली मोगली शुक्रिया मोगली जल्दी जल्दी चलो वो रहा पानी हुआ हुआ दुआ करो पर सब अकेला ठीक हो जाए हुआ हुआ यही सड़ोगे तुमसाब हुआ हुआ मैं आ गई अकेला देखो तुम्हारे लिए बैरीस लाई हूँ तुम्हें बैरीस पसंद है न उचो भी खाओगे नहीं फियोना यह अकेला को क्या हुआ यह कहां चला गया ओहुआ कुछ करबड है मुगली मुगली को पलाना पड़ेगा कितना अंधेरा है मुगली कहां हो तुम्हेवना कहीं चला गया यहां तो मुझे बहुत डर लग रहा है बहुत डर मुगली मुझे नहीं मुझे नहीं मुझे नहीं हो रहा हुआ यह बहुत दूर है तुम मोगली हो अरे वाह मैं पहुंच गई मैं बहुत डरी हुई हूँ शुकरे तुम मिल गए और आराम से आराम से अब बताव हुआ क्या है डर्शी अकेला बेहोश हो गया है और फियोनिया भी गायब है जल्दी बहार चलो दोस्तों पर हम फंस गए है मतला मैं भी बाकि सभी मंदिर के अंदर फंस गया है आपको पानी नहीं मिल पाएगा मेरा अंत आ गया अब मैं जुंड का लीडर बनूंगा पर एक रास्ता है बोलो हम सब करेंगे पर डर्शी की मदद चाहिए होगी चलो जाओ डर्शी तुम कर सकती हो यह रुपान्ट आजी तुमने काय देका है आपको नी बागा आज जो वाज बार पच्छे, बार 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 पची बार बार जितना गिरना था गिर गिर गया हम पानी लिया आए आप शायद हमने देर कर दी आहिए ऐसा नहीं हो सकता पर पानी भी तो नहीं बचा जितना है काफी तुम्हें उठना ही होगा केला तो वो वापस नहीं आएंगे उन्हें बचाने की मैंने पूरी कोशिश की रक्षा पर जो होना होता है वो हो कर ही रहता है खैर जो भी हो यही जिन्दगी है और अब इस जुंड को एक नए लीडर की जरूरत है मैं हूँ तो नए की क्या जरूरत मोगली अब मैं बिल्कुल ठीक हूँ और जब तक मेरी जान है लीडर मैं ही रहूंगा और जब मेरा वक्त खत्म होगा मैं ये तै करूंगा कि मेरे बाद तुम्हारा लीडर कोई मतलबी भीडिया तो बिल्कुल ना हो हम एक परिवार हैं और अगर हम मिल जूल कर रहें तो कोई बाहरी थाकत हमारा कुछ नहीं भिगार सकती अकेला के अलए हिप हूरे हो जाए हर हुड़ा थोड़ा ओर उपर पहुच गया बहुत अच गया थोड़ा सा पास होता तो मैं मदट कती हूँ बलू लुको थोड़ा बचा आँ मोगली तुम ठीक तो हो मुझे माफ कर दो मैं तो मदद करना चाहती थी समझ सकता हूँ अब और मत करना अब मुझे बस थोड़ा सा शेहद मिल जाता तुम बड़े प्यासे मैं दवाई वाले शेहद की बात कर रहा हूं बगीरा वो बादाम के पेड़ पर होता है बड़ा ही टेस्टी होता है मुझे बादम का पेड़ पता है मैं लाती हूँ तुम ज्यादा शेहद नईला पाओगी डार्जी मैं बगीरा के साथ जाकर लाता हूँ तुम बलू का खयार रखना देखना मधुमक्खिया ना काट ले मधुमक्खिया तो है ही नहीं और नाही शेहद बचा है यहां सारा का सारा शेहद किसी ने ले लिया अब ये जंगल के नियम के खिलाफ नहीं है बगीरा खिलाफ तो है पर क्या कर सकते हैं चलो बलू को ये बुरी खबर दे देते हैं एक मिनिट वो शेह चोर इस तरफ गया है क्यों नहीं उसके पीछे जाय जाय बगीरा पर जल्दी करना होगा बलू हमारा इंतजार कर रहा है अधे नहीं अधे नहीं पता नहीं बलू को क्या हो रहा है तुम्हारी मदद नहीं चाहिए प्लीज उस चोर ने और निशान भी जरूर छोड़े होंगे बगीरा कुछ महग तो मिल रही है तुम उस हनीटीप को ढूंड रहे हो ना मैं तुम्हारी मदद करता हूं नेवलो की नाप बड़ी तेज होती है हाँ और हम तेंदूओं के भी पर तुम्हारी नापने तो कुछ खास किया ही नहीं अभी तक अब बोलो मत कुछ करके भी दिखाओ रिखी चलो शुरू हो जाओ हाँ अभी लोग समझ आ गया हाँ मेरे पीछे हाँ हम सही दिखा की तरफ जा रहे हैं हाँ ठीक हाँ अब वाओ ना तब्युत बहुत खराब है कितना दर्द हो रहा है और गर्मी भी लग रही है कीचर हाँ तुम्हें कीचर चाहिए उससे तुम्हें धंदक मिलेगी बलू बंदर मुझे शक्त हो रहा था मैं बस तुम्हारी मदद करना चाहती थी अरे नहीं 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 बाबा नहीं हाँ जोडता हूं बहुत मदद कर ली तुम्हें क्यों आयों हूं हम वह शहद लेने हैं जो तुम्हारे बंदर हो ने बादाम के पेडसे चुराया है धिशन नहीं चुराया पर सबूत तो तुम्हारी तरफ इशारा करते हैं एक मिनिट इससे बंदर के खुश्बू नहीं आ रही इस चोरी की पीछे कोई और जानवार है और नहीं तो क्या तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई हम पर इल्जाम लगाने की हमला करो अब तुम्हें कैसा लग रहा है बहुत सरदर्द हो रहा है मुझे शहत चाहिए थोड़ा सा और इंतजार कर लो मोगली बस आता ही होगा पर मैं और इंतजार नहीं कर सकता अरे नहीं नहीं बस थोड़ी देर और बलू थोड़ी देर सुनो एकी वो शहदबरा च्छत्ता है ना मैं नहीं दूंगी यह मेरा है पर तुम्हें यह मिला कहां से तुम्हें इससे क्या मतलब अगर मैं तुम्हें इसके बदले आम दू तो चलेगा मीठा मीठा आम बलू के पेड़ वाला ठीक है सौदा मंजूर है एक जानवर ने से यहां गिराया था पर तुम ध्यान से उसके पास जाना क्यों क्योंकि वो बहुत हो सैल है मैं भी बाल बाल बची थी अरे देख लेंगे वैसे वह रहता का है एक बड़े से पथर के नीचे यहां से सीधे चले जाओ शुक्रिया एकी शुक्रिया छोड़ो बस आम पहुंचा तुम ने तो इसका और कचुंबर निकाल दिया अरे नहीं नहीं यह मोगली अभी तक शहद लेकर क्यों नहीं आया चिंता नहीं करो बलू मैं जाती हूं उसे लेकर आती हूं यह रहा उस चोर का अड़ा यह तो छोटा छेद है तो फिर जानवर भी छोटा ही होगा हलो क्या कोई अंदर है एकी ने सही का था यह बड़ा घुसल है मुझसे पंगा मत लेना मैं हुआ रजीत अनी बाजा तुम सब से निपच सकता हूं मैं अरे हम लड़ने नहीं आ है वो क्या है की तुम्हारे पास थोड़ा शहर बचा है ना हां मेरे पास नहीं होगा तो किसके पास होगा पर मैं वो क इसी को नहीं दूगा क्योंकि शहद मेरा होता है तु इतना अकड क्यों रहा है क्या कहा है शुक्र मनाओ मेरा मूड अच्छा है चलो जाओ अब दफा हो जाओ यहां से क्यों ना इसे भी लालज दे एक हनी बैजर सिवाई शहद के और क्या खाता है सब कुछ अंडे कीडे बहुरोद मॉगली मॉगली जल्दी चलो रहा उतना घब्रा क्यों रही हो डाजी बलू ठीक तो है ना अरे नहीं तब दो आई हूँ उसे शहद की ज़रूरत है ठीक है हमारे पास ज्यादा वक्त नहीं है बलू की जान के खातर हम यहां से शहद ले कर ही जाएंगे चलो दो हाँ, ठीक है, मैं उस लल्लु को एक खुसे में हरा दूंगा, पाँच पाँच को रहा है मेरे नहीं, मैं हर्जीत को हराऊंगा, तुम रहने दो, रिकी, एक मिनिट, मेरे पास एक आइडिया है, रिकी, एक काम करो, तुम हर्जीत से भीडो और और ध्यान भठकाओ, और बगी मैं हरो, मुझे तुमारी ताकट की जरूरत है, मैरे मदद करोगी? रिकी, डिकी, डिकाओ टिके, डिल्कोइट टिके, डिके, टिके हइद। यह झाले जाएड़ लुड़ी है मुड़ादी वाएड़ी है टो खाले आड़ियो लाएड़ी टो यह पाले पाले यजर दोफ। ऑपश्स टो गोफ जाएड़ी जाएड़ी आपन्न कापने कहतै प brace How बेंस कव्क फाहर तरी दो आप कि वस्क आलेको उड़ा किचट कि जा किती जू बेदा वो मुझे वापस दो वो मेरा शहद है अरे बाबा तुम्हारे पास और बहुत है नहीं छोड़ूंगा कभी न कभी तो हाथ आओगे अब जाकर राहत मिली शुक्रिया मोगली रिकी को शुक्रिया कहो यही उस हनी बैजर से भिड़ा शुक्रिया रिकी तुम सब का शुक्रिया तुम सब अच्छे दोस्त हो तुम भी डार्जी मैं जानता हूं तुम मदद कर रही थी वैसे मदद से ज्यादा यह तकलीफ ही दे मेरे पास एक और चीज़ है बलू लो इसे खाओ इसे खाकर तुम और जल्दी ठीक हो जाओगे और हां क्यों नहीं यह मेरा है है नहीं लगता है मेरा सर फिर से घूम रहा है कौन चुप रहा है अगर हिम्मत है तो आउ सामने तुमने मुझे डरा ही दिया क्या मैंने तुम्हें डराया मुझे लगा मैं डरा था रास्ता भूल गए ठंडी गुफा उस तरफ है नहीं उसका नाम मतलो उस गुफा में बूत है मेरी क्यांसी सभी बंदर तो उसी इलाके में रहते हैं ना रहते होंगे पर मैं उत बंदरों में से नहीं हूँ मैं हूँ हिमाले पहाडों की बंदरिया, हम समझदार होते हैं इतने समझदारों की भूतों पर वरोसा करते हो, मेरा एक दोस है बलू, भूतों कहता है भूत जैसी कोई चीजी नहीं होती और मैंने भूत देखे हैं, दो पेरों पे चलते हैं, खतरनाक होते हैं, और हाथ में होती है आग गुगलने वाली डेटी लगता है इंसान जंगल में आये हैं, चलो, ये बात बलू को बताते हैं आओ मेरे साथ, मुझे अपना दोस्त समझो, मैं हूँ मोगली कितने दिनों से ये गायब है, तीन दिन और तीन रातों से, ओ, क्या मुसीबत है, बलू, बगीरा मोगली, का यहां आया है, काश मैं कुछ मदद कर पाता, पर मुझे तो शिकार पे जाना है, मैंने महिनों से कुछ अच्छा नहीं खाया पर तुम्हें मदद करनी होगी का, तुम नहीं करोगे तो कौन करेगा वो छोड़ो, फिलहाल तो मुझे पेट भर के कुछ खाना है नहीं, मैं तो कहता हूँ, जो ज़रूरी है वो करो पर हमें मदद क्यों चाहिए बलू, हमारा वाइट कोबरा थू बीमार है और कहीं चला गया है पर किसी को नहीं पता कहा, कोबरा बीमार हो गया, पता नहीं क्या खाया होगा जाओ, डूडो, से, थू ठंडी गुफा के खंडरों के ख़जाने की रक्षा करता है और ऐसा वो सदियों से करता आ रहा है और थू के गायब होने से इंसान उस ख़जाने तक पहुचने में देर नहीं लगाएंगे अभी भी वो वहीं जा रहे हो अरे नहीं क्या हुआ मोगली यह लैंगर है इसने किसी को देखा है शायद इंसान थी वो भी ठंडी गुफा के पास मुझे इसी कडर था चलो जल्दी वरना देर हो जाएगी जा रहे हो मोगली थंडी गुफा की खंडरों में ख़जाने की हिफाज़त करने चीक है अच्छा से जाना बाइबाइ इतनी खामोशी कुछ ठीक नहीं लग रहा लगता है इंसानों ने बंदरों को यहां से भगा दिया है चौकन ने रहना मोगली वो आसपास ही होंगे मैं तो कहती हूं इंसानों को खजाना ले जाने देते हैं ताकि हमारी जान बच्चा है नहीं लैंगर अगर हमने ऐसा किया तो फिर जंगल में और इंसान आएंगे रुज हजारों पेर काटेंगे और ना जाने कितने जानवरों की जान लेंगे यह हम पहुंच गए यह दर्वाजा सदियों से नहीं खोला गया है मदद करोगे इस बात का पता किसी को नहीं पर जब तक इस का पता किसी को नहीं यह जंगल सुरक्षित है और हम ख़जाने की रक्षा कैसे करेंगे हमारे पास हत्यार भी नहीं है हमें जो भी करना पड़े करेंगे ताकि उन इंसानों को यहां से दफा कर सके तुम साब की तर आवाज निकाल सकते हो बलू जैसी का निकालता है कोशिश कर सकता हूं एक दम सेम टू सेम वह साब यहीं कहीं होगा बेवजा गोलिया मत चलाव इस जगे के बारे में बहुत सुना है एक बार खासाना दिख जाए बस अंधेरा हो रहा है रोश्नी का इंदिजाम करना होगा तब ही आगे बढ़ सकते हैं हमें और मदद की जरूरत पड़ेगी यह बताओ अगर इंसानों को भगा दिया तो बदले में मुझे क्या मिलेगा तुम तो जानते ही हो इंसान तुम्हारा भी कितना नुकसान करते हैं शेर खान तुम्हारे खाने वाले जानवरों को फर के लिए मारते हैं खाने की बात है तो मुझे वो इंसानी बच्चा मिल स तुमने इसकी बातें सुनी टबाकी एक एक बात अब ये क्या बात हुई बगीरा मैं मदद क्यों ने कर सकता मोगली मामला बहुत खतरनाख है अच्छा तो फिर उस लैंगर को क्यों रखा क्योंकि वो शेर खान लैंगर के पीछे नहीं पड़ा है देखो मोगली मेरे पास बह करो यहीं चीपे रहो मेरा प्लान है कि हम टीम में बढ़ जाएंगे और इंसानों को अहसास दिलाएंगे कि उन्हें घेर लिया गया है फिर एक इशारे के साथ हम जोर की आवाजें निकालेंगे कोई शक्या सवाल मैं घर जा सकती हूँ टेंशन मतलो बगीरा तुम्हें कु कोई है यहां मोगली देखो मैं आया हूँ टबाकी जरूरत की वक्त ऐसे दुम दबाकर बैठना अच्छी बात नहीं मुझे तुमसे बात नहीं करने टबाकी अच्छा तो वहां चुपे बैठे हो कम से कम मेरे साथ खेल तो सकते हो मोगली मैं भी तुम्हारी तरह अकेला सभी ठंडी गुफा के खंडरों में गए हैं हां तो तुम भी उनके साथ क्यों नहीं जाते हां उन्होंने मुझे आने नहीं दिया और वही कहा जो तुम्हें कहा मोगली कि मुझ में हिम्मत नहीं है क्या हां ऐसे ही कहा उन्होंने पर ये बिल्कुल भी सच नहीं है कम से कम म तो नहीं और नहीं मेरे बारे में अब तुम कहां चल दीए ठंडी गुफा के खंडरों में मैं किसी इंसान से नहीं डरता और नहीं बांगों से हुँ वो मशाल बना रहे हैं हमें अपना इशारा करना चाहिए अच्छा ये इशारा कैसा रहे है यह इशारा है चलो आवाज निकालो लेंगर कहा चारी हो यह तो बघीरा है हो क्या रहा है यहां मुझे इस बारे में कुछ नहीं जानना इंसानी बच्चे तुम ही जाओ वहां तुमसे बड़ा कायर मैंने आश्टक नहीं देखा कायर बनकर जीने में ही भलाई है वरना हिम्म तुम ने मेरे साथ चाल चली खान तुम जैसो पर तो कभी भरोसा नहीं किया जा सकता पर मैंने तो धोका नहीं दिया मैंने कहा था मैं इंसान का सफाया करूंगा और अभी मैं वही करने जा रहा बलू कहा हो तुम तुम्हारा ये हाल कैसे हुआ और शेर खान कहा है देखो इनसान खुजाने की तरफ बढ़ रहे है जंगल में असली के ब्गूत होते हैं क्या मतलब है तुम्हारा अरे इंसान उनसे डर कर जो भाग जाते लेंगल तुम्हें इस मौके पर मजाग सूझ रहा है एक मिनिट रुको फूट अरे हां हम यहां क्यों आए हैं यह तो इंसानों का इलता है मैं तो इंसान ही हूँ भूल गई ऐसा है क्या वो आ गये हैं चलो चलाते हैं ठीक तीन गिनने के बाद एक दो तीन वहां से चले जाओ कि वापस नाज के नहीं आएंगे शुक्रिया मोगली और लैंगर का भी हम दोनों ने मिलकर अच्छा काम किया है ना पर मैं सबसे बहुत कि तुमने मेरी बात को नजर अंदास किया मोगली उस टबैकी पर कभी भरोसा मत करना वैसे तुमने भी तो शियर खान पर भरोसा किया था क्यों बलू तो बोलो आप क्या करना है क्यों ना कोई भूत की कहानी हो जाए हाँ सुनाओ मैं किसी भूत-भूत से नहीं डरता तो अच खाने से लगता है अज के बाद देखूंगा भी नहीं अब जाओ यहां से अपने खसाने की रक्षा मैं खुद कर लूंगा हम वो गया ना हम समझ गया बलू तुम भूत-वूत से नहीं पर जानवरों से ड़ते हो रहररररlaw जानवर जानवर जत देखे हो